क्या आप भी हैं एक ECommerce website ओनर और चाहते हैं कि आपकी website पर ढेरों organic रीच आए, आपके प्रोडक्ट्स पर ज़्यादा से ज़्यादा आई बॉल्स आए? सो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से Pinterest का यूज़ करके आप अपनी ECommerce website पर ढेरों ऑडियंस लेकर जा सकते हैं और अपने प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर सकते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech. So इस वीडियो में हमारी एक फर्नीचर website है, राइट, हमारे ही क्लाइंट की। मैं उसको एज अ डेमो यूज कर रही हूँ। आप अपनी website अगर है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो बना लीजिए, नहीं भी है website और अगर आप किसी और ECommerce website पर आ, यहाँ पर अपना बिजनेस को प्रमोट करते हैं, जैसे अमेज़न पर, फ्लिपकार्ट पर, तो वहां से भी आप अपना जो प्रोडक्ट है उसको यहाँ पर सेल कर सकते हैं, ठीक है, मतलब बहुत अच्छी रीच वहां पर पहुंचा सकते हैं। सो, अगर आपकी ECommerce साइट है तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप अमेज़न, फ्लिपकार्ट पे भी अपना रजिस्टर करवा के वहां से अपना जो बिजनेस है, प्रोडक्ट है, उसका लिंक यहाँ पर यूज कर सकते हैं। सो मेन हमारा मोटिव क्या है कि अगर आपकी कोई ECommerce साइट है तो उसका जो, उसके जो प्रोडक्ट्स हैं वो किस तरह से उन प्रोडक्ट्स तक हम हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस पहुंचाएं, और Pinterest could be a platform जहां से ज़्यादा ऑडियंस आपकी website पर, आपके प्रोडक्ट्स पर पहुंच सकती है, राइट। सो हमारी एक जो ये website है इसको मैं यूज़ कर रही हूँ और इनका मैंने एक डमी अकाउंट यहाँ पर क्रिएट कर दिया just to show you few things, okay. So ये हमारा अकाउंट यहाँ पर बन चुका है। सो यहाँ पर सबसे पहले मैं कुछ जो एसेंशियल सेटिंग्स हैं वो यहाँ पर कर देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर फोटो है तो फोटो में मैं अपना जो प्रोफाइल पिक्चर है वो अपना लोगो यहाँ पर पुट कर देती हूँ। लोगो नहीं है अगर आपके पास, या फिर लोगो इस अकॉर्डिंग नहीं है कि आप यहाँ पर प्रोफाइल में यहाँ पर पुट कर सकते हो, तो आप लोगो के बजाय यहाँ पर कुछ भी फर्नीचर से रिलेटेड कोई भी जो आइडिया है वो यहाँ पर आप पुट कर सकते हो, जो बस ये शो कर दे कि आपका जो बिजनेस है, आपका जो कंटेंट है वो किस रिलेटेड है, राइट। जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल आप ECommerce है तो क्लोथिंग का है, अपैरल्स का है, तो अगर आप अपना खुद का लोगो लगाओ वेल एंड गुड, नहीं तो आप कोई ऐसी इमेज लगा सकते हो जिससे पता चले कि इस प्रोफाइल पर अपैरल से रिलेटेड, क्लोथिंग से रिलेटेड हमें चीजें मिलने वाली हैं, ठीक है। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट नेम। अब नेम की जब हम बात करने वाले हैं तो यहाँ पर आपको जो भी आपका बिजनेस है, ठीक है, भले आपका क्लोथिंग से रिलेटेड है, फर्नीचर से रिलेटेड है, होम डेकोर से रिलेटेड है, हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड है, डजेंट मैटर, उससे रिलेटेड आपको कीवर्ड्स यहाँ पर सर्च करने पड़ेंगे, राइट। कीवर्ड्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, इसकी ये सारी चीजें मैंने एक वीडियो में डिस्कस की हैं और वो वीडियो है keyword एनालिसिस की, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा जिससे कि सारी जो चीजें हैं keyword एनालिसिस से लेकर वो क्लियर हो जाए, ठीक है। आपको दो तीन वीडियो जो हैं वो ये वीडियो देखने से पहले देखने पड़ेंगी, like Pinterest SEO, Pinterest keyword analysis, अगर आपने अकाउंट ही अगर अभी तक नहीं बनाया है तो how to create an account भी है। अगर पोस्ट करना आपको नहीं आता Pinterest पर, नए हैं, बिल्कुल नए हैं Pinterest पर, तो सारी जो वीडियोस है ना Pinterest की जो इससे इस वीडियो से पहले आई हैं वो सारी देख लीजिए, राइट। चलिए, सो यहाँ पर मैं कुछ कीवर्ड्स ऐड कर रही हूँ जो कि मतलब मुझे लगता है कि Pinterest को ईज रहेगी, Pinterest को थोड़ा इजी रहेगा कि वो मेरी प्रोफाइल तक पहुंचा दे जब भी कोई सर्च करे फर्नीचर या हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड कुछ, ठीक है। सो मैं यहाँ पर वो वो चीजें डालने वाली हूँ जो कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरा मेरी जो ऑडियंस है Pinterest पर वो सर्च करेगी, जैसे फर्नीचर आइडियाज, ठीक है, उसके अलावा डिजाइन्स, ओके, उसके अलावा मैं कर सकती हूँ home decor, because furniture is a part of home decor, ठीक है। सो ये मैं यहाँ पर अपने जो कीवर्ड्स हैं, तीन चार से ज्यादा कीवर्ड्स यहाँ पे ऐड नहीं करने। उसके अलावा आपको अपना डिस्क्रिप्शन लिखना है। डिस्क्रिप्शन इस तरह से होना चाहिए कि जो यूजर है एज वेल एज जो Pinterest का एल्गोरिथम है वो उसको बहुत ही इजीली समझ जाए और ये समझ जाए कि आपकी प्रोफाइल पर किस तरह का कंटेंट आने वाला है, राइट। सो उस तरह का आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है। यहाँ पर वो कीवर्ड्स यूज होंगे जो आपने रिसर्च की होगी, आपने देखा होगा कि किस तरह से आपके बिजनेस से रिलेटेड यहाँ पर जो है कीवर्ड्स इंपॉर्टेंट होंगे और यहाँ पर यूज करके हम ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस ला सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एंगेजमेंट्स ला सकते हैं। तो keyword एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। अगर आप बहुत सारी वीडियोस हमारी आई हैं अलग अलग बिजनेस को लेकर, फोटोग्राफी को लेकर, उसके अलावा हमारे ब्लॉगिंग को लेकर, राइट, सो वो आप ज़रूर देख लीजिएगा, राइट। सो आज इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ हम ECommerce की बात कर रहे हैं, तो जिस भी तरह का आपका ECommerce की website है उस तरह का डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पुट कर सकते हैं। keyword का स्पेसिफिकली ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा जो हमारी website है वो यहाँ पर मैंने पुट कर दी है। आप अपना जो यूजर नेम है वो भी यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, राइट। जैसे जोधपुरी फर्नीचर मैंने यहाँ पर पुट कर दिया और इसको मैंने यहाँ पर सेव कर दिया, ठीक है। और एक वीडियो है Pinterest सेटिंग्स वाली, वहां पर मैंने आपको बहुत ही डिटेल में समझाया कि किस तरह से Pinterest पर आप अपनी website को क्लेम कर सकते हैं, तो website को क्लेम जरूर कर लीजिएगा। उसके अलावा जो अदर social media platforms है उनको भी क्लेम करना, राइट, वो इस ऑप्शन में आ जाएगा। ये आप वो वीडियो देखेंगे आपको बहुत ईजिली यहाँ पर समझ में आ जाएगा। चलिए, तो इस तरह से हमारा थोड़ा सा एक आउटलुक बन चुका है। इसके अलावा अभी हम देखेंगे तो यहाँ पर हमारी ये प्रोफाइल पिक्चर आ गई, राइट। प्रोफाइल पिक्चर के साथ साथ में हम यहाँ पर कवर भी एक ऐड कर देंगे, तो कवर हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। कवर ऐसा होना चाहिए जो रिफ्लेक्ट कर दे कि एक्चुअली आप क्या किस तरह का प्रोडक्ट सेल करने वाले हो। तो यहाँ पर मैंने फर्नीचर का ही एक अच्छे रेजोल्यूशन का यहाँ पर एक पिक्चर ले सकते हैं और इस तरह से आपका ये जो प्रोफाइल है यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको कुछ चीजें बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप पिन करके एक सिंगल पिन जिसमें हार्डली 20 टू 30 सेकंड्स लगते हैं वो करके आप किस तरह से अपने जो प्रोडक्ट है उसको डायरेक्ट लॉन्च कर सकते हो Pinterest पर और यहाँ की ऑडियंस डायरेक्ट वहाँ पर चली जाएगी जहाँ पर आप उन्हें पहुंचाना चाहते हो, यानी आपकी website पर, ठीक है। चलिए जी, तो हम एक सिंपल पिन यहाँ पर क्रिएट करते हैं। ओके, सो फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ऐसे आ जाएगा कि क्या क्या आप कर सकते हैं यहाँ पर, राइट। हम डायरेक्ट वहाँ पर लॉन्च करेंगे। How to create a pin जो वीडियो है वो देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको काफ़ी डिटेल में मैंने समझाया कि किस तरह से आप इफेक्टिव पिन बना सकते हैं। अगर कंटेंट क्रिएशन की बात करूँ तो वो भी यहाँ पर मैंने बात की है। सो, इस तरह से जैसे यह हमारी ही website का एक प्रोडक्ट है, यानी हमारे जो क्लाइंट है यानी जोधपुरी फर्नीचर वाला, उन्हीं का ही ये एक फोटो है, तो मैंने यहाँ पर ले लिया। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको करनी है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप, वो ये जो प्रोडक्ट है आप उस प्रोडक्ट पर जाइए। सो, ये वाला मेरा प्रोडक्ट था, मैंने इसको क्लिक किया, ये मेरे प्रोडक्ट का जो यूआरएल था वो ओपन हो गया। अब मैं इसके यूआरएल को करने वाली हूँ कॉपी और जाकर जहां पर मैं ये पोस्ट क्रिएट कर रही थी वहां पर मैं अपना ये यूआरएल यहाँ पर पुट कर देती हूँ, ठीक है। और उसके अलावा फिर आपको टाइटल ऐड करना है कीवर्ड एनालिसिस वाली वीडियो में, और उसके अलावा Pinterest एसईओ वाली वीडियो में टाइटल्स बनाना, डिस्क्रिप्शन बनाना, वो सब अच्छे से समझाया है, तो प्लीज आप वो जरूर जाकर देखिए। यहाँ पर मैं पुट कर रही हूँ बेडरूम आइडियाज और स्लैश करके मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बेड डिजाइन्स, ठीक है। सो ये मेरा सिंपल सा एक टाइटल हो गया। यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी अगेन आपको हैशटैग्स और कीवर्ड्स एक साथ ऐड करने हैं, तो वो मत भूलेगा, राइट। जैसे कि बेडरूम डेकोर, राइट, अगेन मैं इसको सेपरेट कर देती हूँ, बेड डिजाइन्स, राइट, ये मेरा एक कीवर्ड हो गया। उसके अलावा भी जो भी रिलेटेड कीवर्ड्स आप कीवर्ड रिसर्च करेंगे ना, वो यहाँ पर आप पुट कर सकते हैं। होम डेकोर, जो भी आपके बिजनेस से रिलेटेड और ट्रेंडिंग से रिलेटेड जो भी यहाँ पे कीवर्ड्स है ना, वो यहाँ पर आप पुट कर सकते हैं, राइट। उसके अलावा ऑल टेक्स्ट आपको करना है तो यहाँ पर मैं कर देती हूँ बेड डिजाइन, राइट। चलिए ये हो गया। और यहाँ पर हम एक सेलेक्ट बोर्ड करेंगे। बोर्ड आपका रिलेवेंसी, बोर्ड की क्या रिलेवेंसी है, कितना रिलेवेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है एक रिलेवेंट बोर्ड बनाना, ये मैं डिस्कस कर चुकी हूँ हमारे प्रीवियस कई सारी वीडियोस में, एक बार नहीं बहुत बार। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप एक रिलेवेंट बोर्ड बनाएं, राइट। तो इसमें ये देखिए बहुत सारे मुझे ना आ, वो मिल गए हैं, आइडियाज़ मिल गए हैं। तो बेडरूम डिज़ाइंस करके मैं एक बोर्ड क्रिएट कर रही हूँ और उसी में ही मेरा ये जो प्रोडक्ट है, यानी जो मेरा ये बेड है, ये जो लिंक है, ये यूआरएल है, ये पब्लिश हो जाएगा। अब ये जैसे ही पब्लिश हो जाएगा, यहाँ पर होने वाला है एक मैजिक, ठीक है। यहाँ से ना मैं अपनी website को बंद कर देती हूँ just to show you something. Okay जी, चलिए, सो ये हमारा पोस्ट हो चुका है। किसी भी यूजर को जो भी हमारी प्रोफाइल पर पहुंचता है या फिर जो भी हमारी आ, कहीं पर भी ये टाइमलाइन पर शो होती है ये वाली इमेज या फिर ये वाला पोस्ट, तो वो जैसे ही इस पर डायरेक्ट होगा, यानी जैसे ही वो क्लिक करेगा इस पोस्ट पर, वो पहुंच जाएगा मेरे प्रोडक्ट पर।
और यहीं से ही मुझे क्या मिलेगी? ऑर्गेनिक रीच, राइट। अब आपको क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी है, आपकी प्रोफाइल नेम में कीवर्ड्स यूज होने चाहिए, आपके डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड्स ऐड होने चाहिए, आपके जो पिन आप कर रहे हैं उसके टाइटल में आपके कीवर्ड्स ऐड होने चाहिए, और उसके अलावा जो आपका डिस्क्रिप्शन है यहाँ पर आप हैशटैग्स और उसके अलावा keyword फ्रेजेस यहाँ पर ऐड कर सकते हो। इसके बारे में डिटेल में मैंने बात की है how to pin वाले वीडियो में और keyword एनालिसिस में और Pinterest एसईओ में। सो वो पूरी सीरीज आपको देखनी है। एंड इस तरह से हर एक पोस्ट पर, हर एक पिन पर जब आप एक अपना प्रोडक्ट ऐड कर देंगे, उसके साथ में एक अपना लिंक अटैच कर देंगे, तो वो डायरेक्ट आपको जो आपकी ऑडियंस है उनको कहाँ लेकर जाएगा, आपके प्रोडक्ट तक। और सिर्फ ये एक क्लिक से हो रहा है, हाँ, इसमें कुछ भी मेहनत नहीं है, डायरेक्ट वो आपके प्रोडक्ट तक पहुंच गए। तो आप मुझे बताइए, अगर मान लीजिए 100 लोगों को भी अगर आप एक दिन में अपने प्रोडक्ट तक लेके आ पाते हैं तो आपको क्या लगता है कितने लोग, मैं तो कहती हूँ अगर 1% भी लोग हमारे इस प्रोडक्ट को खरीदते हैं ना, तो जानते हैं, सारे लोग जानते हैं जो स्मॉल बिजनेस ओनर्स हैं, जिन्होंने रिसेंटली ही स्टार्टअप किया है, उनके लिए बहुत बड़ी बात होती है, राइट। और एक दिन में एक भी अगर हम कन्वर्जन रेशो कर पाते हैं Pinterest के थ्रू, क्योंकि यहाँ पर we are not wasting our money, हमारा कुछ भी पैसा नहीं लग रहा है, प्लस टाइम भी हमारा कुछ नहीं लग रहा है, राइट। सो अगर हम इसको कन्वर्ट कर पाते हैं ना, तो I think हमारी कॉस्ट बहुत ज़्यादा कॉस्ट एफिशिएंट है। सो दिस, यहाँ पे मैंने आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बता दी। अगेन पूरा कोर्स आप देख लीजिएगा जिससे कि सारी नॉलेज आपको मिल जाए, राइट। उसके अलावा जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, राइट, जिस तरह का आपका बिजनेस है उस तरह का कई लोगों का बिजनेस होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर फर्नीचर सेलेक्ट करती हूँ और यहाँ पर मैं पीपल में चली जाती हूँ, राइट। चलिए, जैसे ये एक फर्नीचर आइडिया है, ये तो देखिए ten million, million, ten million plus monthly views हैं, राइट। आप समझ सकते हैं कि काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ है। और यहाँ से आप कुछ आइडियाज़ ले सकते हैं, इनके डिस्क्रिप्शन से कुछ आइडियाज़ ले सकते हैं, राइट। उसके अलावा आप अपने इनके जो प्रोफाइल नेम है वहाँ से आप आइडियाज़ ले सकते हैं, keyword यहाँ से देख सकते हैं। और उल-, उसके अलावा ऐसा कोई प्रोडक्ट है, मैं आपको एक बहुत ही प्रो टिप देने वाली हूँ। अगर मान लीजिए कोई ऐसा प्रोडक्ट है, राइट, जैसे कि इनका कोई भी फॉर एग्जाम्पल फर्नीचर से रिलेटेड ये वाला प्रोडक्ट है, राइट, और आपको लगता है कि आपकी जो फर्म है, आपका जो बिजनेस है, वो इस तरह का प्रोडक्ट बना के अपने क्लाइंट को दे सकती है, सो आप क्या कर सकते हैं, इसको अपनी प्रोफाइल में सेव कर सकते हैं या फिर इस प्रोफाइल को डायरेक्ट अपनी प्रोफाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। ये जो आपका पोस्ट है इसको आप सेव कर कर और अपनी प्रोफाइल में ऐड कर सकते हैं और आप क्या करेंगे, उसको डायरेक्ट लिंक कर देंगे अपने कॉन्टेक्ट नंबर से या अपनी ईमेल आईडी से। सो वहां से भी आपको काफी अच्छी ग्रोथ मिलेगी। जैसे मैंने इसको सेव कर दिया है, राइट, जैसे ऑर्गेनिक फर्नीचर में, और यहाँ पर क्रिएट करके ये सेव हो गया। तो ये जो पर्टिकुलर पोस्ट है, जो पर्टिकुलर पिन है, ये कहाँ शो होगा, मेरी प्रोफाइल में, और वहीं से ही हमारी जो प्रोफाइल है वो बूस्ट करेगी और प्रोफाइल बूस्ट करेगी तो क्या होगा, हमें रीच मिलेगी हमारी website पर। So I think this is a wonderful platform for all the e-commerce website users, right. So यहाँ पर मैंने कुछ आपको टिप्स बता दी हैं। बाकी उसके अलावा पूरी जो Pinterest की सीरीज है वो आप देखेंगे, ज़्यादा बड़ी वीडियोस नहीं है, बहुत छोटी छोटी वीडियोस हैं, उसमें बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। तो आज ही है ना Pinterest का अकाउंट बना लो अगर ई कॉमर्स वेबसाइट यूज़ करते हो तो। एंड आई होप कुछ ना कुछ आपने इस वीडियो से सीखा होगा। So hit the like button अगर कुछ सीखा है तो। एंड कोई भी सजेशन हो, प्रॉब्लम आ रही हो आईडी क्रिएट करने में, यूज़ करने में, तो जस्ट कमेंट कर दीजिए आप, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे एक भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much.